चेप्टर अर्थमेटिक प्रोग्रेशन कोस्चेन हाव मैनी मल्टिपल्स आप 4 लाइब बेट्विट्विन 10 & 250 & आल्सो फाइंड बेर सम इसकोस्चेन में हमें 10 & 250 के बीच कितने नंबर है जो 4 के multiple है अमें ये find करना है और फिर उनके हमें sum भी find करना है तो सबसे पहला जो number होगा वो 4 का टेबल से जो divisible होगा 12 फिर next one जो होगा वो 16 टॉट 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 250 में ही होगा 248 जो 4 का टेबल से divisible है तो पहले हमें सबसे पहले हमें इसमें फाइंड कर लेंगे कितने numbers है जो 4 का टेबल से divisible होगा जो है एर a is equal to 12 and d is equal to here 2 minus a1 so is equal to 16 minus 12 so 4 and an is equal to 248 so a plus n minus 1 d is equal to 248 यह यह दी के value हम इसमें पूट करेंगे तो यह होगे 248 so 12 plus 4 n minus 4 is equal to 248 so implies that 4 n plus 12 में 4 लेस करेंगे तो यह होगा 8 so is equal to 248 so 4 n is equal to 248 minus 8 so is equal to 240 so therefore n is equal to 240 अपन 4 so is equal to 60 10 or 250 10 or 250 के बीज जो numbers है जो 4 के टेबल के divisible है हो 60 numbers है total अब हम क्या करने हो उनके अब इनके हमे sum point करना है so अब हम हम sn का formula जोच करेंगे so sn is equal to n upon 2 2a plus n minus 1 d so n की वैलू आपने भी निकाला था 60 so 60 upon 2 2 इंटू और a की जो फैलू है हो है 12 plus 60 minus 1 और d की वैलू है 4 so स्कूश से हम कैंसल करेंगे तो ही हो 30 30 and 12 to the 24 or 59 into 4 so is equal to 30 24 236 so is equal to 30 326 6 so is equal to 7 8 8 00 so which is the required answer t झाल